नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में मिले Kovid-19 के पांच से ज्यादा मामले। Zilla Parishad अध्यक्ष, प्रमुख Up Sarpanch, Up Mukhiya और अन्य पदों के चुनाव की तारीख हुई जारी। Bihar Board ने जारी कर दिया Inter परीक्षा का admit card. सीएम Nitish ने 22 तारीख से प्रस्तावित अपनी यात्रा का बदला नाम। Bihar में एक बार फिर से तेज होगा speed dial. अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Zilla Parishad अध्यक्ष, प्रमुख Up Sarpanch, Up Mukhiya और अन्य पदों के चुनाव की तारीख हुई जारी। Bihar में सफलतापूर्वक पंचायत चुनाव के आयोजन के बाद अब बारी Zilla Parishad अध्यक्ष, प्रमुख, Up Mukhiya और अन्य पदों के चुनाव की है, जिसको लेकर इंतजार बीते कई दिनों से उम्मीदवार कर रहे थे, लेकिन अब उनकी तारीख जारी कर दी गई है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार Up Mukhiya और Up Sarpanch के लिए 24 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक निर्वाचन का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। वहीं पंचायत समिति प्रमुख और उप प्रमुख 27 दिसंबर से 3 जनवरी तक चुने जाएंगे। वहीं Zilla Parishad अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की बात करें तो इसके लिए 27 दिसंबर से 3 जनवरी तक चुनाव कराने का निर्देश दिया गया है। Bihar Board ने जारी कर दिया Inter परीक्षा का admit card. Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने Inter के प्रायोगिक परीक्षाओं के लिए प्रवेश पत्र जारी कर दिया है, जिसके तहत आगामी 10 जनवरी से 20 जनवरी के बीच राज्य के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर Inter की प्रायोगिक परीक्षाएं आयोजित की जानी है। बोर्ड की तरफ से जारी प्रवेश पत्रों के आधार पर ही प्रायोगिक परीक्षाएं होंगी। वहीं सैद्धांतिक विषयों के लिए अलग से admit card जारी कर दिया जाएगा। Bihar Board की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार इस बार परीक्षा राज्य के विभिन्न केंद्रों पर एक फरवरी को आयोजित किया जाना है। इसमें लगभग 12 लाख से अधिक परीक्षार्थियों के शामिल होने की उम्मीद जताई जा रही है। यही कारण है कि विभिन्न स्कूलों, कॉलेज में Inter की परीक्षा को लेकर के तैयारी काफी जोर शोर से शुरू हो गई है। वहीं बोर्ड की माने तो समय पर परीक्षा और समय पर रिजल्ट देना बोर्ड की सर्वोच्च प्राथमिकता है। Bihar का Bhojpur जिला बनाने जा रहा है नया record. Bihar के Bhojpur जिले में जल्द ही एक नया कीर्तिमान स्थापित होने वाला है, जिसके तहत गढ़हनी देवढ़ी स्थित Bihar distillery and bottlers company से एशिया में सबसे अधिक एथेनॉल का उत्पादन होने वाला है। यह प्रतिदिन 4 लाख लीटर एथेनॉल का उत्पादन करेगा। मिली जानकारी के अनुसार अगले साल मार्च से उत्पादन शुरू करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। पहले से भी कंपनी 2.5 लाख लीटर प्रतिदिन एक्स्ट्रा न्यूट्रल अल्कोहल का उत्पादन करती है। केंद्रीय पथ परिवहन और राष्ट्रीय राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने इस दौरान हाइब्रिड वाहनों को बढ़ावा देने की भी बात कही है, जिसके लिए पेट्रोल के साथ साथ एथेनॉल का भी इस्तेमाल किया जा सकेगा, जिससे प्रदूषण के कम होने की उम्मीद जताई जा रही है। Bihar में मिले Kovid-19 के 5 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 6 मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या इक्यासी पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो गया में एक, किशनगंज में एक, मुजफ्फरपुर में एक, पटना में एक, पूर्णिया में एक और रोहतास में एक मरीज की पुष्टि हुई है। इसके अलावा किसी भी जिले में एक भी मरीज की पुष्टि नहीं हुई है। वहीं बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख छिहत्तर हजार पांच सौ बहत्तर सैंपल की जांच की गई। वहीं इस दौरान छह मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं।
Bihar वासियों के पास 25 लाख रुपए इनाम जीतने का मौका। स्वच्छ भारत मिशन 2.0 के तहत सभी शहरी निकायों में स्वच्छता चैलेंज की शुरुआत होने वाली है, जिसमें कचरा प्रबंधन के क्षेत्र में काम करने वाले लोग, स्टार्टअप कंपनियों और शैक्षणिक संस्थाओं को प्रोत्साहित किया जाना है। इस स्टार्टअप का मुख्य उद्देश्य यही है कि कम खर्च पर बेहतर तकनीक से कचरा प्रबंधन को प्रोत्साहित करना। इस चैलेंज के तहत उनसे तकनीक आधारित कचरा प्रबंधन पर आइडिया मांगे जा रहे हैं, जिनमें से बेहतरीन आइडिया को राष्ट्रीय स्तर पर भेजा जाएगा। चैलेंज में राष्ट्रीय स्तर पर अंतिम रूप से चयनित दस बेहतर आइडिया को पच्चीस पच्चीस लाख रुपए की सीड फंडिंग मिलेगी। पहले स्थान पर आने वाले को पांच लाख, दूसरे स्थान पर आने वाले को ढाई लाख, तीसरे स्थान पर आने वाले को डेढ़ लाख, चौथे स्थान पर आने वाले को पचहत्तर हजार दिया जाएगा। इसको लेकर नगर विकास और आवास विभाग ने राज्य के सभी शहरी निकायों से तीस दिसंबर तक एंट्री मांगी है। भारतीय सीमा में घूमता चीनी नागरिक Madhavapur में गिरफ्तार। भारत और नेपाल की सीमा एक दूसरे से सटी हुई और Bihar में नेपाल वासियों का आना जाना आम बात है। ऐसा ही एक मामला बीते दिन सामने आया, जब मधुबनी के Madhavapur थाना क्षेत्र के गांधी चौक के पास भारतीय क्षेत्र में संदिग्ध अवस्था में घूमते हुए एक चीनी नागरिक को एसएसबी के जवानों ने पकड़ लिया। मिली जानकारी के अनुसार यह नागरिक गांधी चौक के पास स्थित सीमा स्तंभ संख्या दो सौ पंचानवे बटा दो के पास भारतीय सीमा क्षेत्र में घूमते हुए देखा गया था, जिसे एसएसबी ने पूछताछ की तो उसने बताया कि वो घूमने के लिए नेपाल आया था, लेकिन उसे सीमा की कोई जानकारी नहीं थी, जिसके कारण वो भूलवश भारतीय सीमा में प्रवेश कर गया, जिसके बाद जवानों ने उसकी संदिग्ध स्थिति को देखते हुए कार्रवाई के लिए उसे Madhavapur पुलिस के हवाले कर दिया। Bihar के दो सुपरस्टार की लड़ाई में अब Nirhua ने मारी एंट्री। भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के दो बड़े दिग्गज Pawan singh और खेसारी लाल यादव इन दोनों मीडिया के माध्यम से लगातार एक दूसरे पर बयानबाजी कर रहे हैं। इसी बीच इन दोनों की लड़ाई को लेकर अब कई भोजपुरी सेलिब्रिटी अपना बयान दे चुके हैं, जिसमें अब Nirhua की एंट्री भी हो गई है। भोजपुरी फिल्मों में सबसे ज्यादा कामयाब फिल्मों का रिकॉर्ड बना चुके Nirhua ने दोनों की इस लड़ाई पर अपनी चुप्पी तोड़ी है और कहा कि हम सभी आपस में काफी प्रेम करते हैं। हम लोग अक्सर अवार्ड फंक्शन, बर्थडे या फिर किसी इवेंट में मिलते हैं। खेसारी की हमेशा से आदत है कि वो जब भी पवन भैया से मिलते हैं तो अपनी प्रॉपर्टी के बारे में बात करते हैं। जब मैंने पवन से इस बारे में बात की तो उन्होंने बताया कि मैंने इतना काम करने के बाद तीन बी एच के फ्लैट लिया है और वो रोज इतनी बिल्डिंग खरीद रहा है। ये सोच के मेरा दिमाग खराब हो जाता है। खेसारी जानबूझकर Pawan singh को परेशान करने के लिए ऐसी बातें करते रहते हैं। Bihar में हर वर्ग को मिलेगा पर्याप्त स्वास्थ्य सेवा। Bihar सरकार भले ही विकास के गुणगान करती हो, लेकिन अभी भी Bihar के कई ऐसे सुदूर ग्रामीण इलाके हैं जहां पर एक भी अस्पताल मौजूद नहीं है। वहां पर भी अब स्वास्थ्य सुविधाएं पहुंचाने की तैयारी हालांकि होने लगी है, जिसके तहत ऐसे क्षेत्रों में स्वास्थ्य विभाग की तरफ से एएनएम की तैनाती की जानी है। सरकार की योजना है कि एएनएम एक स्थान पर चिकित्सा केंद्र संचालित करेंगे और वहां से मरीजों को ई संजीवनी सेवा के माध्यम से चिकित्सकीय सुविधा उपलब्ध करवाएंगे, जिसके लिए एएनएम को प्रतिमाह ढाई सौ रुपए अलग से दिए जाएंगे। वहीं मरीजों को सैंतीस प्रकार की निःशुल्क दवाएं भी दी जाएंगी। इसके साथ ही स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार स्वास्थ्य विभाग द्वारा प्रत्येक बुधवार और शुक्रवार को village health and sanitation day का आयोजन भी किया जाएगा। 48 घंटे में दो डिग्री तक गिरेगा पारा। सूबे में ठंड का आगमन हो गया है। यही कारण है कि Bihar के न्यूनतम तापमान में उतार चढ़ाव जारी है।
शुक्रवार को न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई थी, लेकिन शनिवार को सुबह न्यूनतम तापमान में आंशिक वृद्धि देखी गई, जबकि अधिकतम तापमान में राज्य भर में कमी आई है। हालांकि इन सबके बीच मौसम विज्ञान केंद्र का यही मानना है कि अगले अड़तालीस घंटे में न्यूनतम पारे में दो डिग्री तक गिरावट दर्ज की जा सकती है। पारे में उतार चढ़ाव के कारण लोग काफी ज्यादा परेशान हैं। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो पछुआ हवा के प्रभाव में कमी और तेजी का असर Bihar के मौसम पर पड़ा है। मौसम सिस्टम यह बता रहे हैं कि अगले दो से तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में फिर से कमी आएगी। Bihar में एक बार फिर से तेज होगा speed dial. Bihar में एक बार फिर से स्पीडी ट्रायल को तेज करने की योजना बनाई जा रही है। इसके लिए गृह विभाग ने सभी जिलों के डीएम और एसपी को पत्र जारी कर दिया है। साथ ही बड़े और विधि व्यवस्था को प्रभावित करने वाले आपराधिक कांडों की सूची बनाने के लिए कहा है। इसमें सभी गंभीर आपराधिक मामलों को प्रमुखता देने को कहा गया है। साथ ही सरकारी राशि के दुरुपयोग और गबन से जुड़े मामलों के साथ वैसे मामलों को भी शामिल किया जाएगा जिसके संबंध में न्यायालय के में त्वरित विचारण करने का निर्देश दिया गया है। स्पीडी ट्रायल के लिए जिला अभियोजन पदाधिकारी और लोक अभियोजकों को जिला के थानाध्यक्षों के सहयोग से हर कोटि में सौ सौ कांडों की सूची बनाने को कहा गया है और इस सूची में जिलों के एसपी के समक्ष प्रस्तुत की जाएगी। इसके अलावा एसपी अपराध की गंभीरता, पीड़ितों की संख्या, साक्षी आदि के आधार पर प्रत्येक कोटि में कम से कम पच्चीस पच्चीस कांडों की सूची तैयार करने का आदेश दे चुके हैं। विभागों के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए अब मुख्य सचिव की अनुमति अनिवार्य। अक्सर ऐसा देखा गया है कि कोई भी विभाग डीएम के साथ सीधे तौर पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने का काम किया करते थे, लेकिन अब मुख्य सचिव की अनुमति के बिना कोई भी विभाग डीएम से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग नहीं कर सकेंगे, क्योंकि सरकार ने बिना मुख्य सचिव से अनुमति लिए किसी भी विषय पर जिलाधिकारियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने पर रोक लगा दी है। इसको लेकर सभी विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिवों और सचिव को मुख्य सचिव कार्यालय से लिखित दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। विभाग को भेजे गए पत्र में साफ तौर पर कहा गया है कि मुख्य सचिव के द्वारा ऐसा पाया गया है कि उनकी अनुमति के बिना जिला पदाधिकारी के साथ विभिन्न विषयों पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की जा रही है, जिसके परिणाम स्वरूप जिला पदाधिकारियों को कई महत्वपूर्ण कार्यों को संपादित करने में बाधा उत्पन्न हो रही है। Bihar के तीन मंत्रियों ने हरियाणा के सीएम से मांगी जमीन। Bihar सरकार के भाजपा कोटे के तीन वरिष्ठ मंत्रियों ने हरियाणा में पूर्वांचल भवन के निर्माण को लेकर के जमीन की मांग की है, जिसको लेकर इन सभी मंत्रियों ने पंजाब और हरियाणा में रहने वाले Bihar समेत पूर्वांचल के लोगों और उनके सगे संबंधियों की सुविधा के लिए प्रदेश में एक बृहद पूर्वांचल भवन के निर्माण के लिए हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर से जमीन आवंटित करने का आग्रह किया है। Bihar सरकार के श्रम संसाधन मंत्री जीवेश कुमार मिश्रा, कला संस्कृति मंत्री डॉक्टर आलोक रंजन झा और पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने हरियाणा में पूर्वांचल भवन का सपना साकार करने के लिए शनिवार को हरियाणा के मुख्यमंत्री से मुलाकात की और उन्हें एक संयुक्त पत्र भी सौंपा है। सीएम Nitish के ड्रीम प्रोजेक्ट को लगा बड़ा झटका। Bihar में पर्यावरण को सुरक्षित और संरक्षित बनाने के लिए मुख्यमंत्री Nitish kumar के सपनों को बड़ा झटका लगा है, जिसके तहत Bihar में जल जीवन हरियाली के तहत पौधारोपण की लगभग उन्नीस योजनाएं निर्धारित समय से पहले ही बंद कर दी गई हैं। ये वो यही योजनाएं हैं जिन्हें पांच साल में पूरा किया जाना था, लेकिन एक दो साल में ही इन्हें बंद कर दिया गया। यहां तक कि इन योजनाओं को एम आई एस और गूगल शीट से भी डिलीट कर दिया गया है। ज्ञात हो बेगूसराय में सर्वाधिक योजनाएं बंद की गई हैं। दूसरे नंबर पर समस्तीपुर जिला है। सीएम Nitish ने 22 तारीख से प्रस्तावित अपनी यात्रा का बदला नाम। मुख्यमंत्री Nitish kumar 22 दिसंबर से पहले तो समाज सुधार यात्रा पर राज्य के अलग अलग जिलों में जाने वाले थे, लेकिन अब इस प्रस्तावित यात्रा का ही नाम बदल दिया गया है, जिसके तहत अब यह इस यात्रा को समाज सुधार अभियान का नाम दिया गया है, जिसकी शुरुआत सीएम Nitish मोतिहारी से करने वाले हैं, जबकि पटना और नालंदा में आकर यात्रा का समापन होगा। इस यात्रा के दौरान मुख्यमंत्री एक तरफ जहां जनसभाएं करेंगे और अधिकारियों के साथ मद्य निषेध उत्पाद और निबंधन विभाग, दहेज प्रथा उन्मूलन, बाल विवाह समेत अन्य विभागों से जुड़ी योजनाओं की समीक्षा भी करेंगे। मंत्रिमंडल सचिवालय ने मुख्यमंत्री की यात्रा के कार्यक्रम जारी कर दिए हैं। रविचंद्रन अश्विन ने ऐसा होने पर संन्यास लेने की कही बात। आर अश्विन का टेस्ट क्रिकेट में प्रदर्शन बेहद ही उम्दा रहा है, जिसके कारण उनकी तुलना भारतीय टीम के वर्तमान स्पिनर्स के साथ खूब होती है। हालांकि अश्विन का मानना है कि वो हमेशा सर्वश्रेष्ठ देने की कोशिश करते हैं और प्रतिस्पर्धा तो उन्हें और भी बेहतर प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित करती है। वहीं बातों ही बातों में अश्विन ने यह भी कहा कि जब भी उनमें सुधार का जज्बा नहीं रहेगा तो वो खुद ब खुद क्रिकेट को अलविदा कह देंगे, जिसके तहत उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि मैंने अपने करियर में अब तक जो कुछ भी हासिल किया है वो इसी नजरिए के कारण है। मैंने किसी भी चीज के लिए समझौता नहीं किया, लगातार सुधार की तलाश में रहता हूं। मैं फिर से ही यही कहना चाहूंगा कि अगर मुझे अलग अलग चीजें करना पसंद नहीं होगा और मैं कुछ नया करने के लिए धैर्य नहीं रख पाऊंगा या संतुष्ट हो जाऊंगा तो मैं खेल जारी नहीं रख सकता हूं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है मिथुन कुमार पंडित, मनु कुमार, मनीष मोहरा, मनीष कुमार महतो, अल्तमाश जावेद, प्रशांत कुमार, विकास कुमार, दिलीप कुमार, कुंदन कुमार, वसीम अकरम, अजीत यादव, Nitish kumar, राजीव कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार भारतीय टीम में वर्तमान समय में सबसे बेहतरीन गेंदबाज कौन है? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।